उस तोते में मेरी जान बसती है, तोता तोता संभल के रहना। तोते में राजा की जान बसती थी, तोते में रानी की जान बसती थी। ऐसी कहानियां सुनते सुनते बड़े हुए हम और आज तोते में बसी हुई जान ने सबके तोते उड़ा दिए। ऐसा खेल खेला बिग बॉस ने, एक को दूसरा, उसके हाथ में उसका तोता, उसके हाथ में उसकी जान। सवेरे ही पिंजरे वाला गाना बजा करके बिग बॉस ने अपना गेम रिवील कर दिया। एक के बाद एक सीरियल में ऐसे नाम रखे, मानना पड़ेगा, मानना पड़ेगा कि कौन किसको बचाएगा, किसके हाथ में किसका तोता था। बिग बॉस खेल गए। अली, अली जिन्होंने कहा मेरे बाप पे मत जाना, और उन्होंने आज ऐसी हरकत कर दी कि उन्हें सजा मिल सकती है, बड़ी से बड़ी सजा। वो अली अगर चाहते तो रुबीना को नॉमिनेट नहीं करते, क्योंकि उनकी डील हो चुकी थी। अ, जैस्मिन को निकी को बचाना था, निकी को अली को बचाना था, डील हो चुकी थी, दोनों नहीं जाने वाले थे। बिना मतलब अली गए ये कहते हुए कि मुझे खुद को सेव करना है इसलिए मैं जा रहा हूं, मगर अली आप ऑलरेडी सेफ थे क्योंकि दो तरफा आप लोग थे, निकी बीच में थी, तो आपके हाथ में तो गेम था। आपने जानबूझकर रुबीना को नॉमिनेट किया। Abhinav अड़े रहे, Abhinav ने डील नहीं मानी और राहुल को नॉमिनेट किया, इसलिए एजाज ने अभिषेक, Abhinav को, अभिषेक ने Abhinav को नॉमिनेट किया, लेकिन वहां पर आया ट्विस्ट। आज एजाज की एक बात का जबरदस्त तारीफ उसकी करनी ही पड़ेगी। एजाज ने कहा मुझे इस गेम में रहना है, जीतने के लिए मैं जो करना होगा मैं कहूंगा, करूंगा। इस इधर मेरी जिंदगी है, इससे बाहर मौत है, मौत से बचने के लिए मुझे जो करना होगा मैं करूंगा। एजाज इस बात के लिए ये बाकी लोगों को दिखाना है, इस घर में इतने रिलैक्स्ड होकर रह रहे हो, और एजाज वर्थ था कि उसको बचाया जाए क्योंकि उसने वो दिखाया, अगर आज मैं आप कहूं तो। तो घर में आया आज तोता टास्क, जहां पर एक दूसरे के हाथ में कुंजी दी गई, मगर उससे पहले घर में आज नया Chugli gang, तीन देवियां, वुमन पावर, जो भी कह ले वो बना। निकी और कविता हम पिछले दो तीन दिनों से देख रहे थे, मगर आज पवित्रा पुनिया बिना किसी चॉइस नहीं होने पर उसमें शामिल हो गई। घर में सब ग्रुप ग्रुप खेल रहे हैं, ग्रुप के बाहर कोई बच, जो बच रहा है अब उसका कोई ऑप्शन नहीं है। पवित्रा पुनिया भी उनमें से एक है। एजाज अकेले खेल रहे हैं, राहुल अली के ग्रुप में है, बाकी ग्रुप गड्ढ मड्ड हैं, मतलब you don't know who is with whom but they are together. But Pavitra अकेले बच गई। और आज एक गर्ल टू गर्ल टॉक से ज़्यादा ज़रूरतमंद से ज़रूरतमंद की बातचीत हुई, दिल से दिल की राह हुई।
एक दूसरे को बचाएँगे, वक्त पड़ेगा तो साथ देंगे, नॉमिनेशन से बचाएँगे। हालाँकि निक्की और कविता में ये बात तय थी कि पवित्रा पे विश्वास नहीं कर सकते, जब मौका आएगा तो बचाएँगे, जब नहीं आएगा तो थोड़ी दोस्ती निभानी है। पवित्रा ने आज अपनी कहानी सुनाई कविता कौशिक से और कहा कि उनकी एंगेजमेंट हुई है, शादी नहीं हुई है और उस बंदे ने उनके लिए आज तक शादी नहीं की है और वो ही उन्हें रोज याद आता है, उसे वो मिस करती हैं और यहाँ पर वो सगाइयाँ और शादियाँ करने नहीं आई हैं। यानी पवित्रा ने खुद कहा यहाँ पर वो सब यूँ ही कर रही थी वो। अगर इसके अलावा हम बात करें तो आज घर में चोरी करने का माहौल बना क्योंकि कविता कौशिक को परेशान करा था। पहले कॉफ़ी चोरी की बात, एजाज ने कॉफ़ी चोरी की, उसके बाद फिर कोल्ड ड्रिंक चोरी करने का प्लान बना जो गार्डन एरिया में रखा हुआ था फ्रिज, वो रखा ही इसलिए गया था कि उसको चोरी किया जाए। अगर मैं बताऊँ तो आज जो पिंजरा टास्क था, एक रुबीना के हाथ में पवित्रा का गेम था, पवित्रा के हाथ में जैस्मिन का गेम था, जैस्मिन के हाथ में निकी का था, निकी के हाथ में अली का था, अली के हाथ में रुबीना का था और दूसरी तरफ Abhinav के हाथ में राहुल का था, राहुल के हाथ में एजाज का था। और ये इस तरह से पूरा का पूरा सर्कल जो है घूम रहा था, पूरा का पूरा सर्कल घूम रहा, एजाज के हाथ में Abhinav, Abhinav का था। इन तीनों को एक ये बराबर गेम प्लान करके रखा गया कि राहुल जो है वो जा करके Abhinav, Abhinav के लिए डील बताएँ एजाज को कि आप बताओ, ऑब्वियस था। और राहुल ने बहुत जैसा एक्सपेक्टेड था, राहुल ने गेम को परफेक्टली समझा। उन्होंने कुछ, उन्होंने कहा आप बचाओ मुझे, मैं आपको बचाऊँगा, हम तो डूबेंगे सनम, तुम्हें ले डूबेंगे। और Abhinav ने एक स्टैंड लिया। हालाँकि गेम में Abhinav का स्टैंड सही था, आप लोगों को क्या लगता है Abhinav का स्टैंड सही था? देखिए अगर ये रियल लाइफ है तो ये स्टैंड सही था, मगर एक खेल है, यहाँ पर स्मार्टनेस करनी चाहिए, आ, अपना अपना खेल खेलना चाहिए, थोड़ा स्मार्टनेस दिखानी चाहिए, सेल्फ रिस्पेक्ट डेफिनेटली रखनी चाहिए। मगर गेम में यहाँ पर Abhinav कर सकते थे, यहाँ पर डील कर सकते थे, करनी चाहिए थी क्योंकि गेम में डील्स होती हैं। और मुझे ये समझ में नहीं आता कि Abhinav और राहुल और रुबीना के बीच में इतना बड़ा कुछ नहीं हुआ, बस एक छोटा सा मुद्दा और वो भी Abhinav ने पकड़ कर रखा है, इसलिए मुद्दा आगे तक चल रहा है और इसीलिए मुद्दा निभ रहा है। वरना मैं याद करने की कोशिश करती कि मेजर झगड़ा क्या हुआ है, कोई ऐसा मेजर रीजन नहीं, छुटपुट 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 चीजें हुई हैं। एनीवेज तो साफ था, सबसे पहले पवित्रा चली गई अंदर, पवित्रा ने जाके तुरंत ही जैस्मिन को, क्योंकि जैस्मिन को उन्होंने कह दिया कि मैं जैस्मिन को रखना नहीं चाहती, उनका तोता उन्होंने अटका दिया। उन, उसके बाद राहुल चले गए, चूंकि उनको पता था कि कुछ नहीं होने वाला है, राहुल ने एजाज का नाम ले लिया। तीसरा जो है एजाज के बाद, राहुल के बाद तीसरी थर्ड गए Abhinav Abhinav गए थर्ड और उन्होंने राहुल को, राहुल ने करेक्ट भी किया, राहुल कृष्णा वैद्या, राहुल को उन्होंने नॉमिनेट कर दिया। और उसके बाद फिर जबकि इन लोगों में डील हो चुकी थी, जैस्मिन के पास निकी का था, निकी के पास अली का था तोता, और ये डील हो गई थी कि भैया दोनों जन नहीं जाएंगे अंदर, वो एक दूसरे को बचाएंगे, यानी निकी अली को बचाएगी, बदले में जैस्मिन निकी को बचाएगी, तो वो नहीं जाने वाले थे। अब कविता कौशिक, चूंकि बिग बॉस ने एक, बिग बॉस ने इतना आसान तो देते नहीं खेल, छह लोगों का नॉमिनेशन होना ज़रूरी है। और जो दिखाई पड़ रहा था कि डील्स पहले से हो गई हैं, एजाज भी ये कह चुके थे कि हाँ भले, एजाज बहुत गुस्से में आए, उन्होंने कहा भी कि आ, मैं वो नहीं करूंगा जो तुमने किया है, मैं बदले की भावना से नहीं है, फलाना ढिमाका जो भी उन्होंने कहा, और उन्होंने डिसाइड करा था कि वो नहीं जाएंगे। लेकिन कविता कौशिक ने बहुत स्मार्ट गेम खेला। तब तक बिग बॉस ने कोई अधिकार भी नहीं दिए थे कैप्टन को, हो सकता है ये अधिकार ना मिलता, पिछले वाले अली की कैप्टनसी में ये अधिकार नहीं मिला था, हो सकता है ये अधिकार नहीं मिलता, लेकिन कविता ने चांस लिया, कविता ने जा करके पासा फेंका। उन्होंने एजाज से कहा कि अगर मुझे मौका मिलता है तो मैं तुम्हें बचाऊंगी, बदले में अगर छह लोगों में कम पड़ते हैं तो तुम जाना अंदर और नॉमिनेशन करना, क्योंकि कैप्टन की जिम्मेदारी है। और एजाज ने डील मानी। और अगर मैं बताऊं तो Abhinav के बाद Abhinav ने जाकर राहुल को निकाला, उसके बाद वापस से रुबीना ने जाकर के पवित्रा को, रुबीना ने पवित्रा को नॉमिनेट किया, उन्होंने अपने रीजन जो भी दिए। उसके बाद दो जन बचे। तय था कि एजाज जाने वाले हैं, तय था कि एजाज जा करके चूंकि उनको इम्यूनिटी मिलने वाली थी, उनको नॉमिनेशन से बचाया जाने वाला था, तो एजाज अंदर जाने वाले हैं उन्होंने, और जा करके Abhinav का तोता जो है वो लटकाएंगे। मगर उसके बावजूद अली, जैस्मिन सब आके, अली ने कहा मैं जाऊंगा, और एजाज के Abhinav के तोते को, मतलब Abhinav को नॉमिनेट करने के बाद अली वहां पर क्यों गए? अली की पूरी डील हो चुकी थी, अली को चूंकि छह लोगों का जाना ज़रूरी था, छह ही लोग जाने वाले थे, तो अगर एजाज चले जाते उसके बाद एक ही और बचता, और वहां पर जाने का कोई मतलब न, निकी जा करके नहीं कर सकते, अगर निकी करती तो ये अगला फिर जैस्मिन भी जाके कर सकती थी छह, तो ये कहीं ना कहीं अली ने एक खेल खेला। हालांकि निकी के हाथ में, निकी भी स्फूर्त थी, जैस्मिन और निकी दोनों जाकर दरवाजे में बैठ गए थे, अली ने जाकर के फिर रुबीना को भी नॉमिनेट कर दिया। इस तरह छह लोग नॉमिनेट हो गए और एक्सपेक्टेड था, मानो कविता को बता दिया गया। जब बिग बॉस ने अनाउंस किया और कविता ने आकर के एजाज का नाम लिया कि वो एजाज को बचाती है, वो अंदर गई और उसकी जगह पर एक खेल खेल दिया बिग बॉस ने कि जो सुरक्षित सदस्य हैं, यानी कि सुरक्षित में थी निक्की और अली, इनमें से किसी एक को नॉमिनेट करके उसकी जगह पर आप जिसको चाहें उसको सुरक्षित कर सकती हैं, जो लोग ऑलरेडी नॉमिनेटेड हैं। तो एजाज को सुरक्षित करके उन्होंने, अली एक्सपेक्टेड था, अली ने खुद ही अपना तोता निकाल कर दे दिया, कविता जाएंगी तो भैया मुझे ही नॉमिनेट करेंगे। यहाँ तक भी सब ठीक था। जब कविता अंदर गई कविता ने अंदर जाकर के इतना बोलना शुरू किया आ, उनके अंदर भरा हुआ है क्योंकि उनको लग रहा है कोई उनको सुन नहीं रहा, कोई उनसे बात नहीं कर रहा। उनकी साइकी को समझना चाहिए। हालांकि वो बहुत, कि मैंने एक कमेंट पढ़ा, किसी ने लिखा है कविता इतना पकाती है कि उसको कैरी यानी कच्चा आम दे दे तो उसको पका देगी। तो मतलब इतना ज़्यादा। राहुल ने कह दिया कि बिग बॉस खुद उठकर चले गए, अली ने कह दिया बिग बॉस डोसा खाकर वापस आ गए दोबारा जो आए, जब आए तो। पर कविता के अंदर भरा हुआ है, उसको ये लग रहा है कि उसके साथ गलत हो गया है, उसका खेल गलत हो गया है। मतलब उसको देखकर लग रहा है कविता को कि उसके साथ सही नहीं हो रहा, वो जो कुछ कर रही वो रिएक्शन है उस सिचुएशन का जिसमें वो है। वो एक फ्रस्ट्रेटेड सिचुएशन में है जहां उसको समझ में नहीं आ रहा है कि वो कितना सही कर रही है, कितना गलत कर रही है। एक बात का जिक्र करना चाहूंगी मैं, एजाज ने, जिसका मैंने हल्का जिक्र किया, एजाज ने आज खेल के प्रति जो अपनी भूख दिखाई है ना बॉस, इस एक चीज से एजाज के फैंस बढ़ जाएंगे। एजाज ने कहा सर्वाइवल इंस्टिंक्ट है, इस घर में मेरी जिंदगी है, घर से बाहर मौत है, मौत से बचने के लिए जो होगा मैं करूंगा। सैल्यूट है एजाज, ये ही देखना चाहते हैं दर्शक। ये नहीं कि हाँ मैं तो रिलैक्स्ड हूँ, मुझे तो निकल, मैं तो नहीं निकलूंगा, मेरे फैंस बचा लेंगे, मैं नहीं निकलूंगी, मेरे फैंस, ये गलत एटीट्यूड है। बड़े से बड़े लोगों का एटीट्यूड जनता जो है उठा के पटक देती है। एजाज ने ये भी कहा कि जान 26 साल का लड़का है, मेरे और उसके वोट में कम मार्जिन है। ये बात सलमान खान ने कहा, मैं डर गया हूं और मुझे अब करना है, और एजाज ने किया। कविता एजाज से अच्छा मधुर संबंध बनाने की कोशिश कर रही है कि एक बातचीत का एक रिश्ता बन जाए, क्योंकि इस समय कविता पूरे घर में अकेली पड़ गई है। निकी इनफ नहीं है कविता का साथ देने के लिए। आज उन्होंने, कविता ने दो तीन बार एजाज को न केवल बचाया बल्कि ये भी कहा कि जो मैंने जब मुझमें छल कपट नहीं है एजाज, मैं जब जब लाके उन्होंने तोता दिया तो उन्होंने कहा मैं दुआ करती हूँ कि तुम जीतो, तो मैंने वो सच में कहा था। फिर आगे उन्होंने लास्ट में ये भी कहा कि अगर रात में तबीयत खराब हो जाएगी, बुखार होगी तो मुझे आवाज़ देना, बिग बॉस को आवाज़ देना, आ, मैं कप्तान होने के नाते, घर का सदस्य होने के नाते ये कह रही हूँ। <clears throat> तो एक उन्होंने एक अच्छा, एक अच्छी कोशिश जो है वो कहीं ना कहीं कर रही हैं। अब बात करते हैं एक और अहम मुद्दे की। बिग बॉस ने तमाम गेस्ट ने जब बार बार ये मुद्दा उठाया कि Abhinav और रुबीना को अलग अलग खेल खेलना चाहिए, तो आज एजाज ने मुद्दा उठाया कि आपको अलग, एजाज ने एक और बड़ा मुद्दा उठाया अली के सामने। तो एजाज ने कहा रुबीना आप खुद का अपना स्टैंड लो, Abhinav क्यों आपके लिए स्टैंड ले रहा है, आप खुद अपना स्टैंड ले सकती हो। मेरी Abhinav ने स्टैंड लिया कि मेरी वाइफ का डिसरिस्पेक्ट किया गया, इसलिए मैं राहुल को नॉमिनेट करूंगा। मैंने शुरू में ही इस बात के लिए कहा कि Abhinav को थोड़ा सा अब खेल की तरफ मुड़ना चाहिए, क्योंकि यहां से उनका खेल गड़बड़ हो जाएगा। ये एक हफ्ता उनके लिए क्रूशियल है, Abhinav और कविता दोनों के लिए क्रूशियल है। ऐसे में Abhinav को फूंक फूंक कर कदम रखना चाहिए।
एक गलती उन पर भारी पड़ सकती है, कविता की एक गलती उन पर भारी पड़ सकती है। फिलहाल जितने लोग हैं उसमें कविता और Abhinav, निकी भी आती है, पर निकी मुझे लगता है शायद Abhinav और कविता के बाद जाए। Abhinav ने आज जो कहा, रुबीना ने उनको समझाने की कोशिश की, मगर Abhinav ने उनको चुप करा दिया। Abhinav अपने हिसाब से खेल खेलना चाहते हैं, हालांकि रुबीना चाहती थी कि वो खेल के लिए जो ज़रूरी है वो करे, जैसा खेल चल रहा है, जैसा डिसाइड हुआ है, डील्स मिल रही है वैसे डील करें, मगर एजाज उसके लिए राज़ी नहीं थे। रुबीना ने Abhinav को समझाया मगर वो राज़ी नहीं थे। मैंने शायद Abhinav की जगह एजाज कहा। तो अगला मुद्दा जो एजाज ने आज अली को बताया कि पूरे हफ्ते Abhinav और रुबीना को सभी लोगों ने समझाया है कि Abhinav रुबीना के गेम को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। उन्होंने कहा मैं यहाँ रहते हुए देख सकता हूँ कि तुम, ऐसा लग रहा है तुम अपने और जैस्मिन दोनों का खेल खेल रहे हो, तो जो मुझे यहाँ रह के इतना दिख रहा है तो बाहर ऑडियंस के पर्सपेक्टिव से सोचो कितना उन लोगों को दिख रहा होगा। दो तीन चीज़ें, एक तो एजाज ने जेन्युइनली कहा, एजाज ने जेन्युइनली कहा। दूसरा, एजाज और जैस्मिन की कुछ खास बनती नहीं है, पर एजाज और अली की बनती है। तो एजाज ने यह भी कहा कि वो और अली मिलकर वो लोग अपना खेल खेल सकते हैं। एजाज अली ने मिलकर पहले फिस भी चुराया था, मगर सेकंड राउंड में Abhinav शामिल हुए क्योंकि Abhinav कविता से नाराज थे। एक और बात कविता ने जो कल कही थी कि वो और Abhinav एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं, वो घुटनों पर आए थे, या जो भी तमाम बातें उन्होंने कही, आज रुबीना उसे शौक नजर आई। रुबीना ने एक स्मार्ट वाइफ की तरह Abhinav से पूछा कितनी बार मिले हो, हालांकि उन्होंने बिल्कुल भी शक ना हो इस तरीके से बोला, लेकिन हम बाहर से खेल देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो तीन ही बार मिला है, एजाज तुम कितनी बार मिले हो। Abhinav ने भी बात घुमा दी कि आ, आ, आके उससे क्लोज हो गई तो मुझे लगा ये शायद ज़्यादा परम मित्र होगा, मैं नहीं हूँ। जब रुबीना ने पूछा कितनी बार मिले हो तो Abhinav ने कहा पंद्रह से बीस बार। Abhinav की तो बुरी वाली क्लास लगने वाली है। शायद रुबीना Abhinav और कविता की दोस्ती की गहराई के बारे में या इतना क्लोजनेस के बारे में नहीं जानती, और वो शॉक्ड हुई हैं, आश्चर्यचकित हुई हैं, और ये उन्होंने दिखाया। और अब रुबीना जो कविता के लिए बहुत सॉफ्ट थी, आज वो कविता के लिए थोड़ी हार्श नजर आई कि कोई भी आ, महिला होगी अगर वो इस तरह का एंगल देखेगी तो उसको गुस्सा आएगा। और रुबीना एक लविंग केयरिंग वाइफ है, जैसे कि Abhinav है एक अच्छे हस्बैंड, तो कहीं ना कहीं वो रुबीना उसे शॉक्ड हुई, आहत हुई है, और वो उनके चेहरे पे एक्सप्रेशन पे दिखा है। I hope अगर कोई और कंटेंट क्रिएट हुआ हो उन दोनों के बीच में तो वो हमें दिखाया जाना चाहिए। <coughs> एजाज ने बहुत सारे अंदर बात की, तो एजाज के निकल के आने के बाद एक अच्छा रुबीना डायलॉग मारा, वर्बल डायरिया बहुत कर लिया, बस रहने दो, क्योंकि एजाज ने आकर के जब Abhinav का नाम लिया तो उन्होंने बहुत कुछ की सर्वाइवल इंस्टिंक्ट, मुझे बचना है, वो सब बातें कही जिस पर ये चुटकी ली गई। तो ये एक यहाँ तक खेल जो है इंटरेस्टिंग चल रहा था, मगर उसके बाद कविता से नाराज चिढ़े हुए सब लोग नजर आए।
कविता के एजाज को बचाने के बाद गार्डन एरिया में फिश चोरी का पूरा एक अच्छा क्यूट मोमेंट था, वो बहुत अच्छा लगा मुझे वो। Abhinav, रुबीना, जैस्मिन और अली, इन चारों का ग्रुप अच्छा लगा था मुझे। एक्चुअली ये अच्छे लगते हैं चारों साथ में बातचीत करते हुए। थोड़ा वक्त अली आए तो गेम बदल गया, हालांकि मज़ा आया गेम बदला तो, लेकिन मुझे लगता है थोड़ा एक आध हफ्ता ये चारों अगर साथ में रहते तो एक अलग लेवल का घर में माहौल बनता, वो नहीं बन पाया। I hope बीच में दो चार दिन हमें देखने मिले, मज़ा आएगा देखने में। अगर आ, ये उसके बाद जो है आ, एक और बात, कविता ने इस बात की सफाई दी कि क्यों वो Abhinav को उन्होंने नहीं बचाया। उन्होंने कहा Abhinav ने एक बार भी आकर उनसे नहीं कहा कि वो उनको बचाएं, वो तो उनको ही बचाने वाली थी। उन्होंने निकी से कह भी दिया था कि भाई मैं अपना पे बैक करूंगी। वैसे राहुल को गुस्सा इसलिए आया कि कविता ने पे बैक नहीं किया। राहुल ने कविता को कैप्टन बनाया बॉक्स उठा करके, फेयर संचालक बन करके। अगर वो बायस्ड बनते तो वो जैस्मिन को बचा सकते थे। कितना भी अगर मुद्दा उठाती निक्की वीकेंड के बारे में, जो भी कुछ करती, मगर वहाँ उनकी दोस्त जो है वो कैप्टन बन जाती, डेफिनेटली उनको फ़ायदा होता। तो राहुल ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कविता पे बैक करेगी, आज कविता जो है जा करके उन्हें बचाएंगी, मगर कविता ने कहा राहुल ने मुझसे कोई बातचीत नहीं की। कविता ने जो ये डील दी, वो डील वो जाके, चूंकि राहुल के जाने के बाद राहुल सेकंड नंबर पर अंदर गए थे, अगर राहुल सेकंड नंबर पर नहीं जाते तो कविता ये डील रा, राहुल को दे सकती थी, ऐसा हम बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकते हैं क्योंकि हमें पता नहीं उनके दिल में क्या था। लेकिन आ, तीन लोग जब चले गए थे, हाँ थर्ड के जाने के बाद, थर्ड Abhinav गया ना, हाँ Abhinav के जाने के बाद जो है आकर के डील ओपन की आ, कविता ने, Abhinav या राहुल के जाने के बाद डील ओपन की, जब आकर उन्होंने कहा कि आ, ये डील है मेरी। तो राहुल को कहीं ना कहीं गुस्सा आया, उनको बुरा लगा, उन्होंने गुस्सा दिखाया भी। और राहुल और कविता की जो एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग बनी थी पिछले टास्क के दौरान, उससे पहले जो कविता के लिए बहुत बड़ा सपोर्ट बन सकती थी, आज वो भी कविता ने खो दिया। कविता ने कहा वो पवित्रा को बचाना चाहती थी, लेकिन पवित्रा की वैसा गेम हो नहीं पाया क्योंकि पवित्रा शुरू में ही चली गई थी। तो अब ये तो जो आ, जब कविता ने अंदर जाकर अली के बारे में बहुत कुछ कहा, बाहर निकल के Bigg Boss ने कहा सजा देनी पड़ेगी, घर में चोरी हो रही है, जो कल के एपिसोड में दिखाया जाने वाला है। जब कविता ने पर्सनल सामान अली का उठा करके बास्केट में डाला, अली बेकाबू हो गए, उन्होंने वो आकर के तोड़फोड़ मचाने लगे। कविता ने कह दिया हम मैं तुम्हारी बाप हूँ। हालांकि ये कवि आ, मैं भी तुम्हारा बाप हूँ यार, ये इस तरह की बात, उसमें कोई लिटरली बाप नहीं होता, पर हाँ अगर आप इसको शब्द को शब्द की तरह लगे ले तो फिर अली ने उसको वैसे ही लिया, अली बेकाबू हो गए। अली को इसकी कितनी बड़ी सज़ा भुगतनी पड़ेगी ये तो वक्त बताएगा, लेकिन हाँ ये बहुत बड़ा एक मुद्दा हो गया, बहुत बड़ा मुद्दा हो गया। और अगर हम बात करें तो आज के एपिसोड में रुबीना थोड़ी सी गेम खेलती हुई नज़र आ रही है, खुलती हुई नज़र आ रही है, और कहीं ना कहीं जैस्मिन, रुबीना और Abhinav की दोस्ती एक क्लैरिटी आती जा रही है कि हम दोस्त रहेंगे, टास्क में अपना अपना खेलेंगे। आज फिर इसका ज़िक्र हुआ कि टास्क में अपना अपना खेलेंगे। जैस्मिन बार बार इन सो मेनी वर्ड्स कहती है और Abhinav और रुबीना को भी इस बात के लिए कन्विंस करिए, which is fair enough, fair enough. अगर आप खेल खेलते हैं, टास्क सभी को अपने आप को बचाना है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं दोस्ती, रिश्ते, कनेक्शन इसीलिए तो बता, बता बनाए जाते हैं यहाँ पर कि नॉमिनेशन से बता, बचाया जा सके एक दूसरे को। आप क्या सोचते हैं आज के एपिसोड के बारे में? आपका, आपकी जान किसमें बसती है? आपका तोता किसके हाथ में है? ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। बने रहे हमारे साथ लगातार।